Welcome to the GK objective biology channel. मैं हूं NEET Guru Ji. भैया फिजिक्स के क्वेश्चन करने बहुत ज़रूरी है नीट के अंदर, और ये तभी हो सकती है when you practice more and more questions. तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लो, that will be very very helpful. तो क्वेश्चन नंबर 14, ये नीट 2020 का पेपर है, ठीक है जी, नीट 2020 का है ये, फिजिक्स का, ठीक है, कोड जी वन है। तो इसमें हम क्वेश्चन कर रहे हैं ताकि मतलब हेल्पफुल हो video. A 40 microfarad capacitor is connected to a 200 volt 50 hertz AC supply. The RMS value of the current in the circuit is nearly. हमें करंट की वैल्यू निकालनी है इसके अंदर, तो इसको हम कैसे करेंगे, सिंपल क्वेश्चन है। तो आ जाइए भाई डैशबोर्ड पे, ये आ गए। तो कैपेसिटेंस जो दिया हुआ है 40 माइक्रोफैराड, ठीक है जी, 40 माइक्रोफैराड। तो इसको जब हम फैराड में ले जाएंगे तो ये हो जाएगा 40 into ten raise to the power minus six, ten raise to the power minus six, ठीक है, ये फैराड में हो जाएगा। सबसे पहले तो इसको ऐसा ही यूनिट में कन्वर्ट कर लो। उसके बाद वी आर एम एस, ठीक है जी, वी आर एम एस कितनी दी हुई है, 200 वोल्ट। तो जो जो गिवन है पहले हम उसको लिख लेंगे, इससे क्या करना हमारे लिए आसान हो जाएगा। और उसके बाद तुम्हारी जो फ्रीक्वेंसी दी हुई है nu is equal to 50 hertz, 50 hertz. अच्छा, अब हमारा एक फार्मूला होता है फिजिक्स में, X C is equal to one by, ये फार्मूला अगर ध्यान होगा तो बड़े आसानी से हो जाएगा भाई, 2 पाई न्यू सी, ये फॉर्मूला है हमारा। तो इसके अंदर जब मैं वैल्यूज़ को करूँगा पुट, तो क्या आ जाएगा, 1 डिवाइडेड बाई 2 पाई तो एज it is रह जाएगा, 2 पाई, ठीक है। और उसके बाद न्यू कितना दिया हुआ है, 50 हर्ट्ज, तो यहाँ 50 लिख दो, इनटू जो कैपेसिटर की कितनी दी हुई है 40, तो ये हो जाएगा 40 into ten power minus six, 40 into ten raise to the power minus six. तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगी, एक्स सी की वैल्यू मिल जाएगी। तो एक्स सी की वैल्यू सपोज करते हैं ये। अब I R M S का जो फॉर्मूला होता है, I R M S is equal to होता है भैया V upon X C, V upon X C. X C हमारे पास है, ठीक है जी, वी की वैल्यू दी हुई है। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे इस पूरे इक्वेशन को, तो तुम्हारा आ जाएगा two two fifty by pi, two fifty by pi.
एक्स सी की वैल्यू, ठीक है, एक्स सी की वैल्यू इतनी आएगी, एक्स सी की ये वैल्यू आएगी। और जब हम यहाँ पुट करेंगे, वी की वैल्यू कितनी दी हुई है, 200 डिवाइडेड बाई 250 बाई पाई। तो जब इसको सॉल्व करोगे तो क्या होगा हमारा, ये पाई चला जाएगा ऊपर, 200 pi divided by 250, 250 is equal to, यहाँ से तुम्हारा आ जाएगा 2.5, 2.5, ठीक है जी। तो करेक्ट आंसर ये है 2.5। तो इसमें हो गया भाई 2.5 ampere, option number 2 is the correct answer. तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 15 बिल्कुल सिंपल है। The ratio of contributions made by the electric field and magnetic field components to the intensity of an electromagnetic wave. देखो जो इंटेंसिटी पे होगा ना, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कोई वेव है, ठीक है जी, तो कोई जैसे वेव ये फ्लो कर रही है तो इसके अंदर दो कंपोनेंट होते हैं, एक इलेक्ट्रिक और एक मैग्नेटिक। तो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक दोनों का जो इंटेंसिटी पे होता है वो इक्वल होता है, ठीक है जी, दोनों का इक्वल होता है, ये तुम्हें ध्यान रखना। तो यहाँ ratio one raise to one आ जाएगा, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1। सिंपल क्वेश्चन था, मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव वाला जस्ट इनिशियल में ही चैप्टर के शुरुआत में ही दिया हुआ है, जो दो कंपोनेंट फ्लो करते हैं एक साथ, तो उसमें वन रेस टू वन होता है। इंटेंसिटी की बात कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 16 में कह रहे हैं कि two particles of mass 5 K G and 10 K G respectively are attached to the two ends of rigid rod of length 1 metre with negligible mass. The center of mass of the system from 5 kg particle is nearly at a distance of। देखो मैं एक इसके लिए फ्लो डायग्राम बना रहा हूँ। ये हमारा दिया हुआ है कोई भी सिस्टम, ये मान लो ये दिया हुआ है, यहाँ एक तुम्हारा 5 केजी का मास है, ठीक है जी, यहाँ 10 केजी का है। अब यहाँ अगर 5 केजी का है और यहाँ 10 केजी का है तो सेंटर ऑफ मास सपोज करो ये जैसे 50 मान लो, यहाँ पे ये 1 मीटर का दिया हुआ है पूरा, ये दिया हुआ है 1 मीटर लेंथ। तो एक सोच के देखें तो कहीं ना कहीं इससे ज़्यादा आएगा, कहीं ना कहीं यहाँ कहीं के आसपास आएगा एक, क्योंकि इधर वेट ज़्यादा है ना, इधर वेट कम है, तो बैलेंस करने के लिए यहाँ आएगा। तो वैसे ही अगर मैं देखें तो 50 और 33 ये दो ऑप्शन तो एलिमिनेट हो गए, 67 और 80 में से ये हुआ आंसर। तो इसको सॉल्व करके देखना है हमें। तो क्वेश्चन नंबर 16 में अब सपोज कर लेता हूँ कि भाई मुझे यहाँ पे है सेंटर ऑफ मास, तो यहाँ मान लेता हूँ, सपोज ये मान लिया मैंने सेंटर ऑफ मास। अभी हमें डिस्टेंस पता नहीं, इसका डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक मुझे कैलकुलेट करना है, ठीक है भाई, ये मुझे कैलकुलेट करना है, तो हम समझ रहे हैं इसको। ये मान लो एक्स सी एम, एक्स मतलब डिस्टेंस हो गया, सी एम मतलब सेंटर ऑफ मास हो गया, ये मैंने सपोज कर लिया। तो इधर से हो गया एक्स सी एम। अच्छा, यहाँ जो डिस्टेंस है उसको मैं मानूंगा एक्स वन, यहाँ जो डिस्टेंस है उसको मैं मानूंगा एक्स टू। तो एक सिंपल सा फॉर्मूला होता है एक्स सी एम का, सेंटर ऑफ मास का, is equal to M one X one, M one X one plus M two X two divided by M one plus M two, M one plus M two. ये सिंपल सा फॉर्मूला होता है सेंटर ऑफ मास का। अब एक्स वन जो है यहाँ पे जीरो हो जाएगा, तो एम वन पाँच into zero plus M two कितना भाई दस, एम टू है दस इंटू डिस्टेंस कितना है मीटर में लेंगे वन डिवाइडेड बाय पाँच प्लस दस, पाँच प्लस दस, तो ये वैल्यू तो हो जाएगी जीरो, ठीक है। तो ये हो जाएगा दस डिवाइड बाय पंद्रह, दस डिवाइड बाय पंद्रह इज इक्वल टू कितना हो जाएगा टू बाई थ्री, कितना आ जाएगा zero point six seven, zero point six seven, ये क्या आ गया मीटर। जब इसको ले जाओगे सेंटीमीटर में तो ये हो जाएगा सिक्सटी सेवन सेंटीमीटर। तो सिंपल सा क्वेश्चन है सेंटर ऑफ मास का, तो करेक्ट आंसर इसमें सिक्सटी सेवन सेंटीमीटर हो जाएगा। तो इस तरीके से हम इस न्यूमेरिकल को करने वाले हैं। तो इस टाइप के न्यूमेरिकल्स तुम्हें कर करके देखने हैं। यूजुअली फिजिक्स में बच्चे रह जाते हैं क्योंकि मेन चीज़ है भैया न्यूमेरिकल। न्यूमेरिकल नहीं करोगे तो फिर मामला गड़बड़ है। फिजिक्स होगी ही न्यूमेरिकल सॉल्व करने से, दूसरा कोई उपाय नहीं है इसका। फॉर्मूला याद होना चाहिए, कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, लेकिन न्यूमेरिकल पे प्रैक्टिस होनी चाहिए। चैनल कर ले सब्सक्राइब, GK Objective Biology पे बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स तीनों सब्जेक्ट से रिलेटेड बढ़िया कॉन्सेप्ट है नीट के लिए, और नीट में रैंक इंप्रूव होने के लिए बहुत हेल्पफुल वीडियो है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।